तो Punjab में आम आदमी पार्टी की जीत में सबसे ज्यादा चर्चा इस बात की हो रही कि कैसे साधारण परिवारों से आने वाले लोगों ने बड़े बड़े सियासी सूरमाओं को पटकनी दे दी। आज हम आपको आम आदमी पार्टी के ऐसे ही विधायकों से मिलवाने वाले हैं। सबसे पहले सुनिए बारहवीं पास और महज 35 साल के Labh Singh को, जिन्होंने भदौड़ में सीएम चरणजीत सिंह चन्नी को चारों खाने चित्त कर दिया।
भदौड़ में इतना लंबा मार्जिन किसी ने सोचा नहीं।
ये भदौड़ के लोग पहले ही सोच चुके थे, क्योंकि हमारा हलके का एक अपना ही इतिहास है। हमारे लोग हमेशा चेंज के लिए वोट करते हैं, तो ये उनका मन पहले ही था। भदौड़ के लोग तो ऐसे कि जो उन्होंने सोच लिया फिर उससे पीछे नहीं हटे। 2012 की इलेक्शन में वहाँ Punjab का सबसे जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी था उसको हरा दिया, पढ़ा लिखा जो आदमी था दरबारा सिंह गुरु, और एक मोहम्मद सिद्दीक जी को जिताया था। तो इस बार भी था कि जैसे ही चरणजीत सिंह चन्नी अनाउंस हुए तो उन्हें लगा कि हम एक मजदूर परिवार का लड़का है, अपने पैसे से अपने जो जो उनके पास जो ढांचा है उससे जाके उसे दबा लेंगे। लेकिन भदौड़ के लोगों ने मेरा जो साथ दिया, मैं मेरा परिवार हमेशा ऋणी रहेंगे उनके लिए। और तीन चीज़ें थी जो बड़ी काम की। एक तो दूसरी पार्टी थे जो रवायती पार्टियां हैं, अकाली कांग्रेस, लोग हताश थे उनसे। दूसरा फैक्टर के जो दिल्ली गवर्नेंस है आम आदमी पार्टी की, वो Punjab में इम्प्लीमेंट हो उससे बढ़िया, इसलिए अरविंद जी के चेहरे को, उनके काम को वोट किया पूरे Punjab के साथ साथ भदौड़ ने। और तीसरा मेन फैक्टर ये रहा कि जिस लोकसभा से हम आते हैं वहाँ Bhagwant Mann जी हमारे एमपी रहे हैं, और पूरे Punjab के लोगों की एक मांग थी कि Bhagwant Mann जी को सीएम फेस होना चाहिए, तो पार्टी ने वो मांग पूरी की और इतना बड़ा बूम मिला हमें कि लोग ये बोल रहे थे कि एक चन्नी छोड़ो चाहे दस चन्नी आ जाए, यहाँ से झाड़ू जीतेगा, आम आदमी पार्टी जीतेगी।
और देखिए, Punjab चुनाव में इस बार अमृतसर पूर्व की सीट सबसे हॉट सीट थी। यहाँ कांग्रेस से नवजोत सिंह सिद्धू और अकाली दल से विक्रमजीत सिंह मजीठिया आमने सामने थे। दोनों एक दूसरे को हराने का दम भी भर रहे थे, लेकिन बाजी मार गई जरूरतमंदों को सैनिटरी नैपकिन बांटने वाली एक साधारण सी महिला। जी हाँ, मिलिए pad women of Punjab Jeevan Jot Kaur से।
नवजोत सिंह सिद्धू और विक्रम मजीठिया, ये दो बड़े चेहरे थे मैडम आपके सामने, कैसे हारा हराया इनको?
देखो, ऐसे है कि ये इस बार का जो चुनाव था वो बदलाव का चुनाव था। सो लोग इन दो रिवायती पार्टियों से इतना परेशान हो चुके थे और कहीं ना कहीं वो अपना मन बना चुके थे कि इस बार उनको बदलाव चाहिए और एक मौका उनको Arvind Kejriwal को देना है। सो हम आभारी हैं उन सब वोटर्स का, उन सब सपोर्टर्स के जिन्होंने अरविंद जी का जो tried model of good governance है उसको Punjab में वेलकम किया है और अरविंद जी और भगवंत मान साहब की जोड़ी को गले लगाया है।
लेकिन थोड़ा बहुत डर था कि दो बड़े नाम आपके खिलाफ हैं और एकदम पूरी मैकेनिज्म लगा हुआ है आपके, आपको हराने में, तो आपको लगा कि मुश्किल होगा?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं लगा, क्योंकि हमारे साथ अवाम था, हमारे साथ जनता थी। और जब हम लोगों को मिल रहे थे तो लोग ये बोल रहे थे कि मैम आप तो अब आई हैं, हमने तो पहले ही मन बना लिया था कि वोट आम आदमी पार्टी को डालना। और बहुत सारे बुज़ुर्ग जो मिलते थे हमको, वो ये बोलते थे कि तुम आराम से जाके सो जाओ, तुम तो जीती हुई हो। हैविंग सेड that, ये नहीं था कि फिर हम आराम से बैठ गए, काम तो हमको करना था, लेकिन ये है कि टफ नहीं था। और उसमें कहीं ना कहीं लोग ये भी समझ चुके थे कि ये दोनों आपस में लड़ रहे हैं और लोगों की बात कोई नहीं कर रहा, और ना तो उनको विधानसभा के डेवलपमेंट के साथ कोई लेना देना था, ना लोगों के मुद्दों के साथ लेना देना था। तो ऐसे में वाहिद एक आम आदमी पार्टी है जो लोगों की आस उम्मीद पे पूरी उतर सकती है, और लोग इस चीज़ को समझ चुके थे।
Punjab में आम आदमी पार्टी की आंधी में दो बार मुख्यमंत्री रहे कैप्टन अमरिंदर सिंह भी धराशायी हो गए और ये कारनामा कर दिखाया 43 साल के अजीत सिंह कोहली ने।
पटियाला से आपने चुनाव लड़ा, कैप्टन अमरिंदर सिंह जिन्होंने चार साल Punjab की सत्ता संभाली, क्या रहा फैक्टर कि अमरिंदर सिंह कांग्रेस छोड़ के आ गए इसलिए वो कमज़ोर पड़ गए, या फिर वो अपनी बात नहीं रख पाए, या फिर इस बार आंधी ऐसी थी कि वो उस आंधी में कहीं न टिक नहीं पाए?
सर देखिए, there were two factors. One, जो पहले ही जब द वेरी फर्स्ट डे जब हम लोगों के पास गए तो एक माइंडसेट बन चुका था। जो भी लोग थे वो केजरीवाल जी, Bhagwant Mann जी, दोनों के लिए जो है वो बिल्कुल एक स्नेह रख रहे थे, एक उनके उन पे विश्वास था, क्योंकि उन्होंने देखा दिल्ली में जो चेंज आया है, जो गवर्नेंस दी है, जो इम्प्रूवमेंट्स एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर्स में हुई, द काइंड ऑफ मोहल्ला क्लिनिक वाला कंसेप्ट, फिर वहाँ पे फरिश्ता स्कीम, ये छोटी छोटी चीज़ें जो है दे कॉन्ट्रीब्यूटेड अ लॉट। वो एक बड़ा सा एक बिग मैग्नीट्यूड का एक रीज़न बन गया कि लोगों का विश्वास बन गया केजरीवाल की गवर्नेंस के ऊपर। और जब Bhagwant Mann जी का नाम है सीएम आया, वो सोने पे सुहागा हो गया हमारे लिए, because zero tolerance towards corruption, clean image. कोई हमारी कंपेन जो छः साल की subtle but very crisp sharp campaign थी, वो उस पर कोई स्कैंडल, कोई आ, किसी तरह की कंट्रोवर्सी नहीं थी। दूसरी तरफ लोगों में इन दोनों रवायती पार्टीज़ के अगेंस्ट बहुत गुस्सा था, बहुत रोष था। हमारे पटियाला ज़िले में आप देखिए, मैं मैं तो ये कह सकता हूँ कि पिछले पाँच साल में अगर सबसे ख़राब कोई रहा है, किसी भी पैमाने में आप चेक कर लीजिए, सबसे ख़राब अगर कोई ज़िला रहा है, कोई डिस्ट्रिक्ट रहा है, वो पटियाला था। Illegal mining, illegal casinos, illegal liquor distilleries, ये सब काम जो है, इलीगल बेटिंग, सब काम जो है वो पटियाले में राइट अंडर कैप्टन नोज चलता रहा। तो लोग बहुत थक चुके थे, हार चुके थे, रोष था उनके मन में। So these two factors contributed to his demise.
देखिए, ये समझना जरूरी है कि Punjab में एक वक्त अकाली दल और बादल परिवार का बोलबाला हुआ करता था। इसके अध्यक्ष सुखबीर सिंह बादल डिप्टी सीएम रह चुके हैं, लेकिन इस बार जलालाबाद में सैंतीस साल के एक वकील ने सुखबीर बादल को पस्त कर दिया। जी हाँ, मिलिए जगदीप कंबोज गोल्डी से।
Bhagwant Mann नहीं हरा पाए सुखबीर बादल को, लेकिन आपने हरा दिया, कैसे?
ਦੇਖੋ, ਅਰਵਿੰਦ ਜੀ ਦਾ ਤੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਸੀ, ਤਾਂ ਹੀ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਹਾਰਿਆ।
ये बताइए गोल्डी साहब कि चाहे हम लंबी देखें या जलालाबाद देखें, बादल परिवार को हराया आम आदमी पार्टी के निशान ने है, लेकिन दोनों नेता कांग्रेस से आए, आप भी यूथ कांग्रेस से आए और खुडिया साहब भी कांग्रेस से आए, तो ये क्या संयोग है, ये क्या इसके इस पर आप क्या कहेंगे?
ਖੁੱਡੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਾਂਗਰਸ। ਵੇਖੋ, ਚਾਚਾ ਭਤੀਜਾ ਤਕੜੇ ਸੀ ਦੋਵੇਂ, ਤਾਂ ਹੀ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਢਾਹ ਲਿਆ।
हाँ, तो थोड़ा हिंदी में बोलिए, ये हिंदी चैनल है, क्या कहना चाहें?
और चाचा भतीजा दोनों तकड़े थे, दोनों हिम्मती थे, और जो लोगों ने अहंकार रखा, इतने बड़े रावण को दोनों को हराना बड़ा मुश्किल था, पर लोगों ने बहुत प्यार दिया।
हाँ,
थैंक यू, थैंक यू पूरा Punjab ਦੇ, थैंक यू जलालाबाद
एक, एक आखिरी में लोग जानना चाहते हैं कि कौन है वो गोल्डी कंबोज जिन्होंने सुखबीर बादल को हराया। थोड़ा संक्षेप में अपने बारे में बताइए, यहाँ तक की जो आपकी जर्नी है। हम यूथ कांग्रेस लीडर के तौर पे आपको जानते थे और आपके बारे में थोड़ा कुछ बताइए दिलचस्प।
मैं बेसिकली एडवोकेट हूँ और पहले प्रैक्टिस करता था, बट जब मौका मिला तब यूथ कांग्रेस का इलेक्शन लड़ा फर्स्ट, उसके बाद जनरल सेक्रेटरी बना, ऑल India में गया, और फिर कांग्रेस ने वो जो करती है और सारी जिंदगी वो कर, बट आम आदमी पार्टी ने इतना प्यार दिया, सारी जिंदगी आम आदमी पार्टी की देनी है।
आखिरी में यही पूछना चाहता हूँ, कांग्रेस आपके टैलेंट को क्यों नहीं पहचान पाई और आम आदमी पार्टी ने आपके टैलेंट को कैसे पहचान लिया?
देखो, उनको चाहिए पैसे वाले आदमी, कांग्रेस पार्टी के, तो हमारे पास तो इतने थे नहीं देने के लिए।
किसको? अच्छा,
तो आम आदमी पार्टी नाम से लिए, हमको बोलो तो अपने को चाहिए तो बताओ, मैं कहा नहीं अपने को इतने में चाहिए। सब लोगों ने अपना इलेक्शन खुद लड़ा, तो इतनी टेंशन नहीं है।
तो आगे मंत्री पद पक्का?
वो केजरीवाल साहब।
तो बड़े-बड़े सियासी सूरमा हार गए इस चुनाव में, तो Punjab में प्रकाश सिंह बादल से बड़ा नाम कौन हो सकता है? सीनियर बादल पांच बार मुख्यमंत्री रहे, लेकिन वो भी इस बार लंबी में आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार से हार गए। प्रकाश सिंह बादल को हराया बारहवीं पास उनसठ साल के गुरमीत सिंह खुड्डिया ने।
प्रकाश सिंह बादल जो पांच बार इस सूबे के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्हें चुनाव हराया है आम आदमी पार्टी के गुरमीत सिंह ने। पहला चुनाव है आपका और आप हाल में ही आम आदमी पार्टी में शामिल भी हुए। कितनी बड़ी लड़ाई थी आपके लिए और कैसे आपने ये संभव कर दिखाया?
ਲੜਾਈ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਔਖੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ 30 32 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਦਾ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਕੇ ਲੜਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਐਤਕੀ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਲੜਨ ਦਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਵੀ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਆਪਣੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ।
गुरमीत जी, लोग आपके बारे में जानना चाहेंगे कि कौन है वो नेता जिसने प्रकाश सिंह बादल को हराया, तो जरा हमारे दर्शकों को बताइए अपने बारे में, आप कौन है और ये यात्रा अभी तक की जो आपकी रही है।
ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜਥੇਦਾਰ ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਖੁੱਡੀਆਂ, ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਸਨ, ਫਿਰ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਬੋਰਡ Punjab ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ 77 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 80 ਤੱਕ, 99 ਵਿੱਚ ਉਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਚੁਣੇ ਗਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਚਲੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਜੋ ਮਿਸ ਹੈਪਨਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਮੇਰਾ 30 32 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਸੀ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬੜੇ ਸਬਰ ਨਾਲ ਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਯਤਨ ਕੀਤੇ। ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਮੁੱਲ ਮੇਰੇ ਲੰਬੀ ਹਲਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਾਇਆ।
ABP news आपको रखे आगे।